Hello everyone, I am chartered accountant Deep Kinra और आज मैंने एक नया यूट्यूब चैनल बनाया है जिसका मेन पर्पस है कि मैं अपना फाइनेंशियल एक्सपीरियंस, अपना फाइनेंशियल नॉलेज आप लोग के साथ डिस्कस कर पाऊँ। आज जो ये हम पहला video बना रहे हैं, ये video हम उन इंश्योरेंसेस के बारे में बना रहे हैं जो एक इंसान जिनके लिए एलिजिबल होता है, पर क्योंकि उनके परिजनों को ये नहीं पता होता कि ये इंश्योरेंस का अमाउंट मिलना है, तो किसी कारणवश उनके जाने के बाद वो उस इंश्योरेंस के क्लेम का फ़ायदा नहीं उठा पाते। तो आज के हम इस video में तीन इंश्योरेंसेस डिस्कस करेंगे ऐसे। पहला है Pradhan Mantri jeevan jyoti bima yojana, दूसरा है Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana और तीसरा Employees Deposit Linked Insurance scheme. तो इन तीनों इंश्योरेंसेस के बारे में हम आज डिस्कस करेंगे कि हम किसका एडवांटेज कोविड की डेथ के लिए ले सकते हैं, किसका नहीं ले सकते, किसका इंश्योरेंस का, किस इंश्योरेंस का एडवांटेज कौन से केस में हमको मिलेगा। तो शुरू करते हुए सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे Pradhan Mantri jeevan jyoti bima yojana. ये स्कीम गवर्नमेंट 2015 में लेकर आई थी और गवर्नमेंट का ये उद्देश्य था कि 50 करोड़ लोगों को इस स्कीम के अंडर कवर करना था। इस स्कीम के कुछ मेन की पॉइंट्स जो हम डिस्कस कर सकते हैं। सबसे पहले जो एलिजिबल पर्सन होगा, जो इस स्कीम में एनरोल हो सकता है, उसकी एज 18 ईयर्स से लेकर 50 ईयर्स के बीच में होनी चाहिए। वो इस एज ग्रुप का फॉल होना चाहिए। उनका एक बैंक अकाउंट होना चाहिए जिस प्राइमरी केवाईसी है या प्राइमरी एक हमारी आईडी है वो आधार लगी होनी चाहिए। इस इंश्योरेंस में बहुत ही इकोनॉमिकल प्राइस गवर्नमेंट ने रखा था। आईआरडीएआई के साथ कंसल्टेशन में एक बहुत नॉमिनल सा प्राइस रखा गया था। The price was only three thirty rupees for the year और इंश्योरेंस का जो रिस्क कवर था वो था 2 लाख रुपए। तो गवर्नमेंट ये चाहती थी या गवर्नमेंट की यह एक अप्रोच थी कि हर एक जनधन योजना के अकाउंट में से 330 रुपये प्रति वर्ष वो डिडक्ट कर लें और अगर उस साल में किसी की डेथ हो जाती है तो उसके घर वालों को 2 लाख रुपए का एक अमाउंट मिल जाए। स्टार्टिंग में गवर्नमेंट ने 330 रुपये हर एक अकाउंट से, जितने भी जनधन योजना में एनरोल्ड अकाउंट थे या उस स्कीम में खुले हुए अकाउंट थे, उनमें से वो डिडक्ट करने शुरू किए। बट किसी कारणवश लोगों ने अपने अकाउंट्स में 330 रुपये की डिडक्शन को ब्लॉक करा दिया, मना करा दिया, तो इसलिए वो अकाउंट्स में से डिडक्शन अब होनी शायद बंद हो गई हो। तो जिसकी भी डेथ हुई है, सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि उनका जो भी अकाउंट कहीं भी खुला हुआ है उस अकाउंट में से क्या इस साल में 330 रुपये डिडक्शन हुए हैं या नहीं हुए हैं। जब मैं बोल रहा हूँ इस साल में, तो इस इंश्योरेंस का एक पैटर्न है, ये फर्स्ट जून से लेकर थर्टी फर्स्ट मई तक एलिजिबल रहता है। तो कहीं भी जहाँ डिडक्शन हुई होगी वो हमारी फर्स्ट जून के आसपास हुई होगी। आप लोग ये चेक कर सकते हैं कि जिस किसी की भी डेथ हुई है क्या उनके बैंक अकाउंट से तीन सौ तीस रुपये का अमाउंट डिडक्ट हुआ है या नहीं हुआ। यदि हुआ है तो आप दो लाख रुपए के लिए एलिजिबल हैं। आप बैंक में जाके एक फॉर्म भर दीजिए, मैनेजर से मिल लीजिए, वो आपको सारी इसकी डिटेल्स बता देगा कि कौन सा फॉर्म भरना है। वो फॉर्म भी वहीं से उपलब्ध हो जाएगा, बैंक में ही आपको वो फॉर्म सबमिट करना है एंड आप उस केस में दो लाख रुपए के लिए एलिजिबल हैं। ये scheme normal life insurance companies के पास भी एलिजिबल है, अवेलेबल थी। तो ऐसा हो सकता है कि आपने वहाँ से लिया हो, बट अगर वहाँ से लिया हो तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपके घर वालों को या आपको ये बात पता होगी कि ऐसा इंश्योरेंस लिया हुआ है। बट नॉर्मली क्या होता है, जब बैंक अकाउंट से पैसा डिडक्ट होता है तो हम लोग इतना ध्यान नहीं देते, अपनी फैमिली को शायद इतना बताते नहीं है, बट उस इंसान की डेथ के बाद उसकी फैमिली उस अमाउंट का एडवांटेज नहीं उठा पाती। तो एज अ रिक्वेस्ट, यदि किसी की प्री मैच्योर डेथ होती है या यदि किसी की नॉर्मल डेथ भी होती है तो बैंक अकाउंट को बंद करने से पहले प्लीज़ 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 एक बारी आप उनकी पासबुक चेक कर लीजिए, क्या उसके अंदर ये अमाउंट डिडक्ट हुआ था या नहीं हुआ था। एक सवाल ये भी आता है कि सर सपोज कीजिए मैं अब ये इंश्योरेंस लेना चाह रहा हूँ and it is already May, तो गवर्नमेंट ने इसका रूल ऐसा कुछ बना रखा है कि यदि आप इस इंश्योरेंस को एक फर्स्ट क्वार्टर में ले लेंगे, जैसे अगर मेरा फर्स्ट क्वार्टर माना जाएगा जून टू अगस्त, अगर मैंने फर्स्ट जून से लेकर और थर्टी फर्स्ट अगस्त के बीच में कभी भी इस इंश्योरेंस के लिए इनरोल किया तो मेरे को पूरे तीन सौ तीस रुपये देने पड़ेंगे। सितंबर, अक्टूबर या नवंबर में इनरोल किया तो मेरे को टू फिफ्टी एट रुपीज़ देने पड़ेंगे। दिसंबर, जनवरी या फरवरी में इनरोल किया तो वन सेवेंटी टू रुपीज़ पे करने पड़ेंगे। एंड अगर मार्च, अप्रैल या मई में इनरोल किया तो एट्टी सिक्स रुपीज़ पे करने पड़ेंगे। तो यदि कोई आज की डेट में इस इंश्योरेंस को लेना चाहता है तो उसको एट्टी सिक्स रुपीज़ पे करने पड़ेंगे, लेकिन उसका जो रिस्क कवर होगा वो सिर्फ और सिर्फ थर्टी फर्स्ट मई तक होगा। फर्स्ट जून से उसका नया साल शुरू हो जाएगा तो उसको दोबारा तीन सौ तीस रुपये की डिडक्शन करानी पड़ जाएगी। सो आप किसी की भी डेथ के केस में एक बार ज़रूर पासबुक चेक कर लीजिए। ऐसा हो सकता है कि उनके तीन सौ तीस रुपये या टू फिफ्टी एट रुपीज़ या वन सेवेंटी टू रुपीज़ या एट्टी सिक्स रुपीज़ उनके बैंक अकाउंट से डिडक्ट हुए हों किसी भी टाइम पर, और अगर ऐसा है तो आप इस दो लाख के अमाउंट के लिए एलिजिबल हैं। और इसमें एक बात और बहुत इंपॉर्टेंट बताना चाहूँगा कि कोविड नाइन्टीन डेथ इस इंश्योरेंस में कवर होती है, बिकॉज इस इंश्योरेंस में सारी नेचुरल डेथ कवर होती है, नेचुरल एंड नॉन नेचुरल। तो इसमें आप कोविड नाइन्टीन की डेथ अगर किसी की प्रीमेच्योर हो गई है तो इस स्कीम के थ्रू आप दो लाख रुपए का क्लेम ले सकते हैं। एक मैसेज फ्लैश हो रहा था कुछ दिन पहले जिसके अनुसार दो इंश्योरेंसेज उसमें जिक्र था, Pradhan Mantri jeevan jyoti bima yojana और Pradhan Mantri Suraksha Bima yojana. तो मैं पहले आपको बता दूं कि जो Pradhan Mantri Suraksha Bima yojana है ये कोविड नाइन्टीन डेथ्स के लिए एलिजिबल नहीं है। You can not claim the amount of Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana for the purpose of COVID nineteen death. क्यों? मैं इस इंश्योरेंस को कवर तो कर रहा हूं, लेकिन क्योंकि ये इंश्योरेंस Covid 19 डेथ को कवर नहीं करता, तो हम इसको बहुत डिटेल में कवर नहीं करेंगे, बट थोड़े इसके ब्रीफ पॉइंट देख लेते हैं। जिस बंदे ने या जिस इंसान ने ये इंश्योरेंस लिया है उसकी एज 18 टू 70 ईयर्स के बीच में होनी चाहिए। इसका अमाउंट बहुत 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 कम है, that is twelve rupees per year. एक साल में आपके सिर्फ बारह रुपये कटेंगे। पर ये एक्सीडेंटल डेथ या एक्सीडेंटल डिसेबिलिटी इंश्योरेंस है। मतलब क्या हुआ, अगर किसी का कहीं एक्सीडेंट होता है और उसके कारणवश उसकी डेथ हो जाती है, या फिर एक्सीडेंट होता है और वो फुल्ली डिसेबल हो जाता है, इन बोथ द केसेस उसके परिजनों को दो लाख रुपए या उस इंसान को खुद दो लाख रुपए मिलेंगे। यदि उसका एक्सीडेंट होता है बट उसकी डेथ नहीं होती, बट पार्शियल डिसेबिलिटी हो जाती है, तो गवर्नमेंट आपको एक लाख रुपए उसके बदले में देगी। तो इस लेकिन ये इंश्योरेंस कोविड नाइन्टीन को कवर नहीं करेगा, because COVID nineteen is not considered to be accidental death. इस बात को गवर्नमेंट का प्रेस हैंडल एक बार ही क्लियर कर चुका है, दैट इज ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर 2020 को ये एक ट्वीट किया गया था जिसके तहत ये क्लियर किया गया था कि Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana का बेनिफिट कोई भी कोविड नाइन्टीन डेथ में नहीं मिलेगा। सो, अगर किसी की एक्सीडेंटल डेथ हुई है तो आप इंश्योरेंस का बेनिफिट ले सकते हो, अदरवाइज नहीं ले पाओगे, तो कोविड नाइन्टीन का यहाँ पर बेनिफिट नहीं मिलेगा। इसके बाद हम बात करते हैं अपने तीसरे इंश्योरेंस के बारे में, that is employees deposit linked insurance. अब ये क्या इंश्योरेंस है, ये किसके लिए है, इसके बारे में हम बात करते हैं। ये सबसे पहले तो उन लोग को मिलेगा जो प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं, लेकिन सिर्फ ये एक रिक्वायरमेंट नहीं है कि हर प्राइवेट सेक्टर के जॉब वाले इंसान को ये इंश्योरेंस का अमाउंट मिल जाएगा। तो कुछ कंडीशंस हैं, कुछ पॉइंट्स हैं जिनको ध्यान रखना है। सबसे पहले जहां आप काम करते हैं वहां आपका एम्प्लॉयर ईपीएफओ में रजिस्टर्ड है, that is employees provident fund organisation का एक पार्ट है, वहां रजिस्टर्ड है। Second most important part is आप प्रोविडेंट फंड के लिए एक्टिव कंट्रीब्यूटर होने चाहिए on the date of death या on the period of death, basically उस दौरान, क्योंकि प्रोविडेंट फंड में क्या होता है कि एम्प्लॉयर भी कंट्रीब्यूट करता है और एम्प्लॉय भी कंट्रीब्यूट करता है और दोनों का कंट्रीब्यूशन गवर्नमेंट के पास इकट्ठा होता रहता है। बट हर वो एम्प्लॉयर जो प्रोविडेंट फंड के लिए कंट्रीब्यूट कर रहा है उसको in addition to that employees deposit link insurance के लिए भी कंट्रीब्यूट करना है। तो मैं आपको बिल्कुल क्लियर बता दूं कि किसी भी एम्प्लॉय को EDLI के लिए कोई एक्स्ट्रा पेमेंट नहीं करनी है। अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन ईपीएफओ में रजिस्टर्ड है और आप एक्टिव कंट्रीब्यूटर हो तो आप इस इंश्योरेंस के लिए ऑटोमेटिकली एलिजिबल हो जाते हो। आपके परिजनों को, आपके घर वालों को, आपके लीगल एयर्स को या आपके नॉमिनी को प्राथमिकता नॉमिनी को दी जाएगी। यदि आपने कहीं नॉमिनेशन फॉर्म भर रखा है इस इंश्योरेंस के लिए तो जो भी आपका नॉमिनी होगा वो इस अमाउंट के लिए एलिजिबल है। और इन केस किसी ने नॉमिनी नहीं बना रखा तो जो भी उनके लीगल एयर्स हैं उनको ये एडवांटेज मिलेगा। कोविड नाइन्टीन डेथ को ये इंश्योरेंस कवर करता है। तो इन केस किसी की कोविड नाइन्टीन से डेथ हुई है और वो किसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में जॉब करता था, वो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन ईपीएफओ में रजिस्टर थी और ये एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड का एक्टिव कंट्रीब्यूटर था। अगर ये सभी कंडीशंस पूरी हैं तो आप इस अमाउंट के लिए एलिजिबल हो। आप अपने परिजनों की डेथ के कंटेक्स्ट में इस अमाउंट को क्लेम कर सकते हो। इस अमाउंट को क्लेम करने के लिए फॉर्म फाइव आई एफ सबमिट करना पड़ेगा। इसकी डिटेल्स आपको ईजिली अवेलेबल हो जाएंगी। अब एक बहुत बड़ा सवाल आता है कि साहब इसमें कितना पैसा मिलेगा हमको, तो minimum amount is 2.5 lakh and maximum amount is 7 lakh rupees. इसकी कैलकुलेशन का मैं तरीका आपको बता देता हूं। एम्प्लॉय की पिछले 12 महीने की सैलरी का एवरेज किया जाएगा। सपोज करते हैं कि वो एवरेज अमाउंट आता है पंद्रह हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार इंटू तीस मतलब तीस महीने की सैलरी आपको दी जाएगी। तो पंद्रह हज़ार इंटू तीस प्लस ढाई लाख रुपए का बोनस है जो आपको, जिसके लिए आप एलिजिबल होंगे। तो टोटल आपका अमाउंट बन जाएगा साढ़े सात लाख रुपए। पर यहाँ पर एक बात देखनी पड़ेगी, यदि किसी की एवरेज सैलरी का अमाउंट पंद्रह हज़ार से एक्सीड कर रहा होगा तो गवर्नमेंट ने कैपिंग कर रखी है कि वो इंसान की एवरेज सैलरी को फिफ्टीन थाउजेंड ही माना जाएगा। तो इन एनी केस आपको सात लाख रुपए से ज़्यादा इसमें क्लेम करने को नहीं मिलेंगे। तो इसमें दो एग्जाम्पल ले लेते हैं। सपोज करते हैं कि एक एम्प्लॉय है जिसकी डेथ हुई है, वो एक्टिव कंट्रीब्यूटर था प्रोविडेंट फंड का, उसकी salary average salary twenty thousand rupees थी। तो क्योंकि ट्वेंटी थाउजेंड एवरेज सैलरी की कैपिंग है फिफ्टीन थाउजेंड तक, तो फिफ्टीन थाउजेंड और twenty thousand whichever is lower वाला हमारा केस लगेगा। Fifteen thousand into thirty plus two point five lakh will make it seven lakh, तो उसके घर वालों को सात लाख रुपए मिल जाएंगे। सेकेंड एग्जाम्पल यदि हम लें कि किसी की सैलरी टेन थाउजेंड रुपीज़ है तो ten thousand into thirty that is तीन लाख रुपए और बोनस ढाई लाख रुपए, तो उसके घर वालों को साढ़े पाँच लाख रुपए मिल जाएंगे। तो ये हमारे तीन इंश्योरेंसेस थे जिनका एडवांटेज आप उठा सकते हो किसी की डेथ के बाद। ये अमाउंट शायद आप लोग के लिए बहुत छोटा हो, लेकिन किसी के लिए एक फाइनेंशियली लाइफ सेविंग अमाउंट हो सकता है। तो आई स्ट्रांगली रिक्वेस्ट यू कि इस इंफॉर्मेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए सो दैट ये इन्फॉर्मेशन किसी के काम आ सके। बिकॉज कोविड नाइन्टीन में हम किसी की अगर वैसे हेल्प नहीं कर सकते तो एटलीस्ट उसके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करके उसकी हेल्प कर दें, बिकॉज हो सकता है कि ये छोटा सा अमाउंट किसी के लिए एक लाइफ सेविंग अमाउंट बन जाए। Thank you very much.